नमस्कार, मैं दिनेश कुमार चारण आप सबका इस YouTube चैनल हिंदी साहित्य का अध्ययन में एक बार फिर से स्वागत करता हूँ। अगर आप इस चैनल पर नए हैं या फिर आपने अभी तक मेरे चैनल हिंदी साहित्य का अध्ययन को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साइड में दिए हुए बेल आइकन को भी दबाएँ ताकि आगे आने वाला नया अपडेट आप तक सबसे पहले और आसानी से पहुँच सके। और मैं इस प्रश्नोत्तरी श्रृंखला के माध्यम से प्रतिदिन हिंदी के 30-40 महत्वपूर्ण प्रश्न आपके सामने रखता हूँ, वो भी व्याख्या सहित। और आपसे एक गुजारिश है कि इसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें ताकि सबको इसका फ़ायदा हो सके। और मैं ये बात दावे के साथ कह सकता हूँ कि जब परीक्षा हो जाएगी स्कूल व्याख्याता की या किसी भी भर्ती परीक्षा की, तो उसमें ज़्यादा से ज़्यादा प्रश्न आने की पूरी की पूरी संभावना मैं व्यक्त करता हूँ, क्योंकि मैं ऐसे प्रश्नों को ही आपके सामने रखता हूँ जो वास्तव में परीक्षा में पूछे जाने योग्य होते हैं। तो आज के प्रश्नों पर चर्चा करते हैं। पहला प्रश्न है, त्रिच नामक जो कहानी है वो किसकी है? त्रिच नामक कहानी है वो उदय प्रकाश की है। उदय प्रकाश आधुनिक युग के एक महत्वपूर्ण कहानीकार है, एक समकालीन लेखक है जिन्होंने त्रिच नामक कहानी लिखी है। त्रिच एक बहुत ही महत्वपूर्ण कहानी है जो काफ़ी चर्चित रही है। अगला प्रश्न है, नामवर सिंह ने किस कहानी को नई कहानी आंदोलन की प्रथम कहानी माना है? मतलब नई कहानी आंदोलन जो प्रारंभ होता है साठ के दशक में, तो उस समय एक नामवर सिंह जी हमारे आधुनिक युग के एक महत्वपूर्ण आलोचक हैं जिनका हाल ही में निधन हो गया है। उन्होंने माना है कि परिंदे नामक जो कहानी है वह पहली कहानी है जो नई कहानी शैली से लिखी गई थी। 1960 में प्रकाशित होती है और ये निर्मल वर्मा की कहानी, निर्मल वर्मा नई कहानी आंदोलन के प्रवर्तकों में से एक थे। अगला प्रश्न है, चीफ की दावत नामक कहानी किस लेखक की है? ये भीष्म साहनी की कहानी है। बहुत ही महत्वपूर्ण कहानी है, ये मानवीय संवेदनाओं से संबंधित कहानी है। इसमें एक बेटा होता है जो अपनी माता को, अपने हेड को जब घर पे बुलाता है तो उसको अपनी माता को इसलिए सामने नहीं लाता है क्योंकि उसकी बेइज्जती हो जाएगी। क्योंकि दरअसल रिश्तों को लेकर लिखी गई कहानी है, मानवीय मूल्यों पर आधारित कहानी है, बहुत ही प्रसिद्ध रही है और क्योंकि पाठ्यक्रमों में भी ये कहानी चलती है, इसलिए इस चीज़ को हमेशा याद रखना है। अगला प्रश्न है, जहाँ लक्ष्मी कैद है नामक कहानी किसकी है? तो ये राजेंद्र यादव की कहानी है। जहाँ लक्ष्मी कैद है ये कहानी बहुत ही चर्चित कहानी रही है, ये पाठ्यक्रमों में भी शामिल की गई है और ये कहानी स्त्री चेतना से संबंधित है। स्त्रियों पर एक मतलब दो भाई होते हैं, उसमें एक बाप अपनी बेटी को इसलिए घर में कैद रखता है कि उससे ये पता चलता है कि उसके लक्ष्मी के होने से ही उसके पास धन है। तो इस बात को यहाँ पर अंगीकार करते हुए कहते हैं कि वास्तव में मतलब कुछ अवधारणाएं गलत भी हो सकती है, स्त्रियों पर जो अत्याचार होते हैं वो बंद होने चाहिए।
अगला प्रश्न है, उसने कहा था कहानी। उसने कहा था कहानी फ्लैशबैक पद्धति में लिखी गई आधुनिक युग की एक महत्वपूर्ण कहानी है, जिसके लेखक है चंद्रधर शर्मा गुलेरी। ये 1915 में प्रकाशित होती है। कहीं कहीं इस कहानी को हिंदी की प्रथम मौलिक कहानी भी माना गया है। तो चंद्रधर शर्मा गुलेरी आधुनिक युग के एक महत्वपूर्ण इतिहासविद है, इसके साथ साथ एक महत्वपूर्ण कहानीकार है। अगला प्रश्न है, नाटक को पंचम वेद किसने माना है? पांचवा वेद, चार वेद माने गए हैं, लेकिन पांचवा वेद नाटक को माना जाता है, वो सॉरी नाटक को नहीं, नाट्य शास्त्र को, सॉरी ये माना है भरत मुनि ने, भरत मुनि ने माना है, आचार्य भरत मुनि। अगला प्रश्न है, जो बीत गई सो बात गई, ये प्रश्न है बहुत ही महत्वपूर्ण है, ये पंक्ति कभी-कभी पूछी जाती है एग्जामों में। हरिवंश राय बच्चन की पंक्ति है। हरिवंश राय बच्चन आधुनिक युग के हालावादी कवि है, जो बहुत ही महत्वपूर्ण कवि है। इन्होंने मधुशाला, मधुबाला, मधुकलश, निशा निमंत्रण आदि कविताओं का लेखन किया है। अगला प्रश्न है, संतन को कहाँ सीकरी सो काम, ये कथन किसका है? ये कुंभन दास ने कहा था अकबर को, क्योंकि अकबर को, अकबर ने कुंभन दास को अपने दरबार में बुलाया था फतेहपुर सीकरी में, तो वहां पर जाने से उन्होंने इसलिए इनकार कर दिया कि हमारे संत लोगों का इन सीकरी से क्या संबंध है। अगला प्रश्न है, यह पूरा ग्रंथ ही जाली है, इस पृथ्वीराज रासो के संबंध में यह कथन किसका है? तो जॉर्ज ग्रियर्सन का कथन है। जॉर्ज ग्रियर्सन अंग्रेजी के एक अंग्रेजी इतिहासकार थे, जिन्होंने हिंदी साहित्य का इतिहास लिखा था the modern vernacular literature of northern Hindustan के नाम से, और वो पृथ्वीराज रासो की प्रामाणिकता के संबंध में कहते हैं कि यह जो पूरा ग्रंथ है वो जाली है, मतलब अवैध है, ये पूर्णतः सही है। साहित्य देवता नामक निबंध किसका है? तो ये निबंध है माखनलाल चतुर्वेदी जी का। माखनलाल चतुर्वेदी हिंदी के महत्वपूर्ण एक कवि है, जो राष्ट्रीय सांस्कृतिक काव्यधारा के प्रतिनिधि रचनाकार है। इनकी रचनाओं में कैदी और कोकिला, और इसके अलावा एक और लिखते हैं ये पुष्प की अभिलाषा, बहुत ही महत्वपूर्ण कविता है। अगला प्रश्न है, सहज कहानी आंदोलन कब से प्रारंभ होता है और इसके प्रवर्तक कौन है? ये प्रारंभ होता है उन्नीस सौ अड़सठ में और इसके प्रवर्तक है अमृत राय। अमृत राय इसके प्रवर्तक है। सहज कहानी आंदोलन का प्रारंभ होता है उन्नीस सौ अड़सठ में। अगला प्रश्न है, बकरी नामक नाटक है वो किसका है? बकरी नाटक नामक नाटक एक व्यंग्यात्मक नाटक है जो व्यवस्था को लेकर लिखा गया है। ये सर्वेश्वर दयाल सक्सेना जी का नाटक है। सर्वेश्वर दयाल सक्सेना काव्य के संदर्भ में देखा जाए तो प्रयोगधर्मी कवि है।
अगला प्रश्न है, गोदान का नाट्य रूपांतरण किसके द्वारा किया गया? गोदान एक उपन्यास है, प्रेमचंद जी का महत्वपूर्ण उपन्यास है, किसान जीवन का महाकाव्य जिसे कहा जाता है। ये प्रतिभा अग्रवाल के द्वारा लिखा गया है और प्रतिभा अग्रवाल जो प्रतिभा अग्रवाल आधुनिक युग की एक साहित्यकार है, जिन्होंने गोदान नाटक, गोदान उपन्यास का नाट्य रूपांतरण किया। अगला प्रश्न है, सभ्यता, आचरण की सभ्यता नामक निबंध सरदार पूर्ण सिंह का निबंध है। सरदार पूर्ण सिंह द्विवेदी युग के एक प्रतिनिधि निबंधकार हैं, जिन्होंने आचरण की सभ्यता मतलब आधुनिक युग में जो आचरण में हमारे जो परिवर्तन होते जा रहे थे उसको लेकर ये बात करते हैं। अगला प्रश्न है, बकलम खुद बकलम खुद नामक निबंध है वो आ, किसका है? ये नामवर सिंह जी का निबंध है। आ, यहाँ पे मैंने हजारी प्रसाद द्विवेदी जी लिखा है, लेकिन ये नामवर सिंह जी का निबंध है। ये वाद विवाद संवाद और बकलम खुद ये दोनों ही नामवर सिंह जी के निबंध है। अगला प्रश्न है, हार पहाड़ के लागत है अब आनी के बीच पहाड़ परे, ठीक है ना, ये एक पंक्ति किसकी है? तो ये पंक्ति है घनानंद जी की। घनानंद रीतिकाल के रीति मुक्त काव्य धारा के प्रतिनिधि कवि है, जो एक विरह से संबंधित काव्य लिखते हैं। सुजान नामक वेश्या से एक प्रेम करते हैं और इसी के विरह में, हालाँकि इनका प्रेम दो तरह से दिखाई देता है, एक श्री कृष्ण के प्रति या फिर आराध्य देव के प्रति, या फिर एक सुजान नामक वेश्या से जब वो प्रेम कर रहे होते हैं और उसके बाद में जब दरबार में उनकी बेइज्जती करवाते हैं तो ये बातें यहाँ पर आती है। तो इनका जो विरह है यहाँ दिखाई देता है। तो ये पंक्ति बहुत ही महत्वपूर्ण है और ये अक्सर परीक्षा में पूछी जाती है। अगला प्रश्न है, ब्रजवास भाषा हेतु ब्रजवासहीन अनुमानो, यह पंक्ति किसकी है? भिखारी दास की। मतलब ब्रज भाषा अपनाने के लिए ब्रजवासी, मतलब ब्रज क्षेत्र का वासी होने की कोई आवश्यकता नहीं है, कोई भी इंसान ब्रज भाषा का प्रयोग कर सकता है। ये बात कही है भिखारी दास ने। भिखारी दास रीतिकाल के रीतिबद्ध काव्य धारा के प्रतिनिधि कवि है। अगला प्रश्न है, खादी के फूल नामक कविता किसकी है? ये हरिवंश राय बच्चन की कविता है। हरिवंश राय बच्चन एक हालावादी कवि है। साकेत नामक जो प्रबंध काव्य है, इसमें बारह सर्ग है। इसमें सर्ग कितने? बारह है। जिसके नौवें सर्ग में उर्मिला का विरह वर्णन किया गया है और आठवें सर्ग में केकई का पश्चाताप दिखाया गया है। दरअसल उर्मिला साहित्य में, या यूँ कह सकते हैं कि भारतीय साहित्य में एक उपेक्षित पात्र रही है। तो रविंद्रनाथ टैगोर जी ने लिखा था, स्त्री उपेक्षिता के नाम से एक लिखा था, और तो उसके बाद में महावीर प्रसाद द्विवेदी जी लिखते हैं, कवियों की उर्मिला विषयक उदासीनता निबंध लिखते हैं। इसी से प्रभावित होकर मैथिली शरण गुप्त साकेत नामक काव्य का लेखन करते हैं। अगला प्रश्न है, मिट्टी की बारात नामक कविता किसकी है? ये है त्रिलोचन शास्त्री जी की। त्रिलोचन शास्त्री आधुनिक युग के एक महत्वपूर्ण कवि है, जिन्होंने मिट्टी की बारात नामक महत्वपूर्ण कविता का लेखन किया। अगला प्रश्न है, मेला आंचल का कथानक है। मेला आंचल उपन्यास है, आंचलिक उपन्यास है और ये फणीश्वरनाथ रेणु का उपन्यास है, उन्नीस सौ चौवन के आसपास प्रकाशित होता है। इसका कथानक दरअसल यानी कि किस अंचल से संबंधित है, तो ये बिहार राज्य में पूर्णिया जिले का मेरीगंज अंचल या मेरीगंज गांव है, उसके आसपास के क्षेत्र का यहाँ पर चित्रण किया गया है। अगला प्रश्न है, किस उपन्यास में पंजाब की विगत शताब्दी की जिंदगी का ब्यौरेवार चित्रण किया गया? पंजाब की जिंदगी विगत शताब्दी में किस प्रकार से बीती थी, उसका चित्रण ये करती हैं। कृष्णा सोबती का उपन्यास है जिंदगी नामा, उन्नीस सौ उन्यासी में प्रकाशित होता है और ये साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित हुए थे। अगला प्रश्न है, कब तक पुकारू नामक उपन्यास है, ये किससे संबंधित है? ये नटों के जीवन पर आधारित है और ये रांगेय राघव का बहुत ही महत्वपूर्ण उपन्यास है। इसका नट जो होते हैं कर नटे, तो वो वो दरअसल उनके जीवन को आधार बनाकर लिखा गया। अगला प्रश्न है, सरहपा का अन्य नाम क्या है? सरहपा सिद्ध कवि थे, सिद्धों में प्रथम थे। सिद्धों की संख्या चौरासी मानी गई है, उनमें से सरहपा का दूसरा नाम राहुल भद्र भी कहा जाता है। अगला प्रश्न है, कुकुरमुत्ता नामक कविता किसकी है? ये सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी की कविता है, जो एक प्रगतिवादी चेतना से प्रभावित होकर लिखी गई कविता है। कुकुरमुत्ता और गुलाब, इन दोनों को आधार बनाकर लिखी गई। कुकुरमुत्ता कृषक या फिर श्रमिक वर्ग का प्रतीक है और गुलाब है वो एक पूंजीपति वर्ग का प्रतीक है। तो प्रतीकात्मक शैली में लिखी गई कुकुरमुत्ता उसे ललकारता है कि तुम्हें किस प्रकार से तुम्हारा पालन पोषण या फिर रहन सहन हो रहा होगा और हम किस प्रकार से एक अपना जीवन यापन करते हैं, तो इसको लेकर ये लिखते हैं। अगला प्रश्न है, क्रोचे के अभिव्यंजनावाद सिद्धांत की तुलना किससे की गई है? तो वक्रोक्ति सिद्धांत से की गई है। क्रोचे पाश्चात्य विचारक है, इन्होंने अभिव्यंजनावाद सिद्धांत का प्रतिपादन किया है और भारत में वक्रोक्ति सिद्धांत कुंतक ने किया था और आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी कहते हैं कि वक्रोक्ति सिद्धांत है वो क्रोचे के अभिव्यंजनावाद का विलायती उत्थान है।
अगला प्रश्न है, ढोला मारूरा दुआ है, ये लौकिक काव्य है, लोक में प्रचलित एक महत्वपूर्ण प्रेम काव्य है। अगला प्रश्न है विनो, सुजान विनोद काव्य जिसके कवि कौन है? ये घनानंद है। घनानंद दरअसल रीतिकाल के रीति मुक्त काव्य धारा के प्रतिनिधि रचनाकार और मैं साहित्य को मनुष्य की दृष्टि से देखने का पक्षपाती हूँ, ये कथन किसका है? हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का। हजारी प्रसाद द्विवेदी जी कहते हैं कि मैं साहित्य को मनुष्य की दृष्टि से देखने का पक्षपाती हूँ। जो वाकजाल मनुष्य को दुर्गति, हीनता, प्रमुखापेक्षिता से न बचा सके, जो उसकी आत्मा को तेजोदीप्त न कर सके, उसे साहित्य कहने में मुझे संकोच होता है। अगला प्रश्न है, मेरे राम का मुकुट भीग रहा है, ये निबंध है एक, ये किसका है? तो ये विद्या निवास मिश्र का निबंध है। ये बहुत ही महत्वपूर्ण निबंध है, पाठ्यक्रमों में भी शामिल किया जाता है। और आज हमने हिंदी के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों पर चर्चा की। आशा करता हूँ मेरे द्वारा दी गई जानकारी आप सबके लिए उपयोगी साबित होगी। और आज के लिए इतना ही। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।